हेलो गाईज, करन्ट अफेर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ भी शेक शर्मा और आज इस वीडियो सेशर में हम 20 मार्च तक के सभी इंपोर्टन्ट करन्ट अफेर्स कवर करने वाले हैं, हम इस एक तरह आप इस वीडियो का उन्त तक चरूर मिलेगा, साथी का इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा, यह आप मारे डेली करन्ट अफेर्स पीडियेफ, वीकली पीडियेफ, मंतली पीडियेफ और हर महीने के बैंकिंग और एकनोमिक अमेंस पीडियेफ चाते हैं, तो करन्ट अफेर्स सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकल वा सकते हैं, कोई भी आपका एक्जाम हो, बैंकिंग, एससी, रियल वे आफेर्स पीडियेफ पूछे जाते हैं, सभी एक्जाम के लिए हमारा पीडियेफ कॉन्टेंट काफी यूसफुल है, तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस पीडियेफ को सम्मंदित, तो आपको मेंट बॉक्स नोश्य लिखेगा, साथ ही आपको बता दे, यह जो हमारा वनियर मेंबर्शिप प्लान है, इसमें हम आपको कैटेग्री वाइस क्विज भी प्रोवाइट कराते हैं, आप देख सकते हैं, स्कीम्स, MOU, सब्मिट, ए लिंक आपको वीडियो के डिस्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कोमेंट में मिल जाएगा, चले फिर करते हैं सुरुवात इस वीडियो सेशन की, हम इसे एक दिर सबसे पहले आचा क्वेशन दिखेंगे, इसका आंसर आपको अभी कोमेंट बोक्स में करना है, इस पार्लेमे इस तरह कोश्चन दिखेंगे, तो मैं टेलिग्राम पर जूरू जोन करें, करेंट अफिर्स फंड़ा नाम से मारा टेलिग्राम चैनल है विश टीम वोन टाटा विमेंस प्रीमेर लीग 2024 टाइटल, टाटा महिला प्रीमेर लीग 2024 गिताब किस टीम ने चीता, ओप्शन आपके सामने है, सही आंसर ओप्शन दी है, रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर, आपको जाना चाहिए कि रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने टाटा Women's Premier League 2020 टाइटल जीत लिया है तीक है आप सब भी जानते हैं जो Indian Premier League है IPL या फिर ये Women's Premier League है दोनों में ही Royal Challengers Bangalore की टीम उतर दी है खिलती है और अब तक कोई टाइटल इन्हों नहीं जीता था लेकिन अब पहली बार इन्होंने ये T20 टाइटल जीत लिया है Women's Premier League में ठीक है और वीजेता के तौर पर इन्हें 6 क्रोड रुपे की मनी भी मिली है आपको बताद इस टीम की कैप्टन है स्मृति मंदाना इन्होंने फाइनल में डैली कैपिटल्स को आठ विकेट से रहा है ये फाइनल अरुण जेटली स्टेडियम न्यू डैली में खेला गया प्लेयर दिप्ति शर्मा यूपी वार्योर्स की मोस्ट विकेट लिया है शुर्यंका पाठील ने रोयल चैलेंजर्स बेंगलोर आपको जाना चाहिए जो फर्स्ट सीजन था ये मार्ट 2023 में खेला गया था यहां मुंबई इंडियंस चैंपियन मनी थी और ये अपकी बार जो खेला दिया है और पहली टीम बन गई है इसलावाद यूनाइटेड जिसने तीन टाइटल जीत लिया है बाबर आजम मोस्ट इसकोर किये हैं उसाम अमीर ने मोस्ट विकेट लिए इस टूर्णामेंट में शादाप खान को प्लेर आफ ता टूर्णामेंट गोशित किया गया वू वॉस औड़ ता पी वी नरसिमा राओं मेमोरियल आवॉर्ड रिसेंटली हाली में पीवी नरसिमा राओं मामोरियल पुरुस्कार से किसे सम्मानित किया गया ओप्षन 케ा के सामसे हैं पीवी नरसी माराव मैमॉरियल ऑवार्ड जो की इनहीं के नाम पर है ठीक है फॉर्मर प्राइमिस्टर रहे हैं आप सभी जानते हैं तो यह उन व्यक्तियर को दिया जाता है उन परसन को दिया जाता है जिनूरों सोशल वैलफेर या हुमेंटरियन कौस्ट के लिए कारिक किय रहा है रतन टाटा आपको बदा दे टाटा ग्रूप के जो है चीफ रहे हैं उनिस्ट से दोजार बारा तक चेर्मेन रहे हैं इन्वरिम चेर्मेन भी रहे अक्टुबर दोजार सोला से फर्वई दोजार सत्रा थक हाली में टाटा ग्रूप फर्स्ट इंडियन कोंग्रोमेरेट बनी है जिसने तीस लाग क्रोड की मार्केट कैपिलाज़शन क्रॉस की है बारत रिजर्ब बैंक ने डीसी बी बैंक लिम्टेट पर कितना मौधरिक जुरमाना लगा है आपके सामने हैं सही आंसर ऑप्शन भी है त्रियसेट लाग साथ हजार का देहिए रिज्ब बैंक ओफ इंडिया ने त्रियसेट लाग साथ हजार का monetary penalty लगाई है DCB bank limited पर क्योंकि RBI के कुछ directions थे interest rate on advances से संबंदित उनका अनुपालन इसके द्वारा नहीं किया गया वही Reserve Bank of India ने 1,31,80,000 रुपे का जुर्माना का है तमिलनाण mercantile bank पर क्योंकि इसने RBI के जो interest rate on advances और central depository of information on large credits revision in reporting इससे संबंदित जो directions थे उनका अनुपालन नहीं किया है आपको यह भी जानना चाहिए कि हाली में Reserve Bank of India ने जो अभ्यूदया cooperative bank limited की committee of advisors से इसको reconstitute किया है और दिवेंद्र कुमार जो की former chief general manager ने इस्टेड बैंक इंडिया के इन्हें इस committee में शामिल किया है महिंद्र चैजीट के बदले क्योंकि यह रिजाइन कर चुके हैं आपको तादे 24 नमबर 2030 को Reserve Bank of India ने जो अभूदया बैंक है इसका जो board of directors उसको अपने हाथ में ले लिया था बारा मंस के लिए और सत्य प्रकास पाठा को administrator नियुक्त किया था तो इनके अलावा अब इस committee of advisor में वेंकटेश हेगडे और सुहास कोखली भी है What is the theme of the annual conference of RBI Ombudsman held in Mumbai Mumbai में आजित RBI लोगपाल के वार्सिक सम्मिलन का विशे क्या है सही answer option D है protecting the consumers, building robust systems and procedures आपको जाना चिए Reserve Bank Integrated Ombudsman Scheme 2021 यह 12 No.21 को launch की गई थी और इससे पहले जो existing three Ombudsman Scheme थी RBI की Banking Ombudsman Scheme 2006, Bank Ombudsman Scheme for Non Banking Financial Companies 2018 और Ombudsman Scheme for Digital Transaction 2019 तो इन तीनों को integrate बन करके यह scheme बनाई गई थी 2021 तो इस scheme को Reserve Bank of India द्वारा जो जो Banking Revolution Act की Section 35A या फिर Section 45L of RBA Act 1934 और Section 18 of Payment and Settlement System Act 2007 के तहते तहत जो RBA के पास पावर है उसके तहत इसे बनाय गया था When is the International Day of Happiness celebrated? अंतरास्टे प्रसन्नता दिवस कम मनाया जाता है? सही answer option C है March 20 देखे, International Day of Happiness यह हर साल 20 March को मनाया जाता है और इस दे को established किया गया था United Nations General Assembly द्वारा 28 June 2012 को इस बार 2014 में इस दे का theme है Reconnecting the Happiness, Building Resilient Communities आपको भी जानना चाहिए कि UN French Language टे भी 20 March को ही मनाया जाता है और आपने पढ़ लिया होगा आप कल आपके साथ शेर भी किया था चैनल पर यह परसन है देके एक्जाम जो है इन्होंने काफी अच्छे अच्छे निकाल दिये है और दो इनको बहुत बहुत शुपकाम ना है और यह कह रहे थे इन से बाच्चीत हुई मेरी कि अगला टार्गेट सर आर बी आई ग्रेड बी का है तो उमीद है कि उसमें भी निकाल देंगे तो यह आपको इसलिए शेयर किया जाता है कि आप जो है थोड़ा मोटिवेट हो इन चीजों को देखकर आप कुछ भी कर सकते है पॉसिवल है एक्जाम निकालना ठीक है बस आपको तैयारी शाहिए अब यहां पर हम देखतो रहे हैं कि उन्हें एक्जाम निकाल दे पर इसके पीछे कैसी मेहनत रही होगी यह केवली यही जानते हैं ठीक है तो आप अपने सोर्स को को लिमिटेड रखिए आज के लिए एस्पिरेंट सोर्स में ज्यादा बहचाते हैं पीडियेफ इतनी अवलेबल हो चुकी है एना टेलीग्राम पर पीडियेफ की भरमा रहे हैं ठीक है यह तो आप एक चीज पूरी कम्प्लीट ही नहीं कर पा रहे हैं अच्छे से तीन चार बार रिवाइस ही नहीं कर पा रहे है एक जैनल इन सोर्स को तो यहीं आपकी जो है कम जोरी हो रही है अगर आप जैनल अवेडिन सी बात करें बाकी तो जो रीजनिंग क्वांट है इसमें आपको प्रैक्टिस की जरुत होती है ठीक है तो बस मैं इतना ही कहना चाहूंगा जो भी आपके पास सोर्स है उससे आर्मी एंड सेसेल्स डिफेंस फोर्स तो भी कंड़क्टिड बाहरते से न और सेसेल्स रख्षाबलों की बीच सहीं अभ्यास लामित ये टूटी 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 फोर का कौन सा संस्क्रण आयो जित किया जाएगा सही आंसर ऑप्शन सी है 10 अगर देखें इंडियन आर्म के लिए डिपार्ट कर चुका है निकल चुका है यहां पर 10 एडिशन होने वाला है जोंट एक्ससाइज लमित यह दोजार चोविस का जोगे इंडियन आर्मी और सेसल्स डिफेंस फोर्स के बीच में होने वाला है अठार से 27 मार्ट बीच में चलेगा यह और लामित यह का म नेम ऑफ दे बाइलेटरल ट्राइसर्विस हुमेनिटेरियन एससेसेंस एंड डिजास्टर रिलीफ एक्ससाइज बेट्विन इंडिया और युनाइटेड इस्तेट्स भारत और से युक्त राज अमेरिका के बीचे तुई यह पक्षिया त्री सेवा मानवीय साहता और इस्तेट्स के बीच सुरू हो चुकिया इस्टर्ण सीबॉर्ड युनाइटेड स्टेट्स में 18 मार्च को और 23 और 31 मार्च तक चलने वाली है तो इंडियन नेवी शिप्स भी इसमें पार्ट स्विट कर रही है विद इंटिग्रेटेड हैलिकॉप्टर्स लेंडिंग क्रा टुकिया आपको जाना चाहिए जो यह स्टर्ण सेबूर्ड है इसे इस्ट कोस्ट उफ दे ओन्याटेड स्टेट्स भी बोलते हैं ए्लंटिक सी बूर्ड भी ऑन घ्रिप एंटल्निक कोस्ट वी बोलते हैं तो जो इनाटेड स्टर्ड पार्ट है जहां पर ऑन आट्लैंटि दोन ती टू निम्विश्च से किसने वर्ष 2022 के लिए सास्त्रबल चिकित्सा सेवाओं के सर्फ श्रिष्ट कमांड अस्पितल के लिए रक्षामंतरी ट्रॉफी जीती। सही आंत्र आप्षन ने हैं कमांड हॉस्पिटल सुधर्ण कमांड पुने देखे रक्षामंतरी for the armed forces medical services for the year 2022 was presented in New Delhi नई दिल्ली में यह वार्ड थे गए हैं कि रक्षामंतरी टोफी फॉर best command hospital और second best command hospital तो जो best command hospital है यह रहा है सदर्न कमांड पुने का second best command hospital रहा है central command लगनोबाला रक्षामंतरी टोफी आपको बता दे 1989 से ही दी जा रही है जो भी armed forces hospital है जिन्होंने health care services काफी अच्छी provide कर आई है उन्हें दिये जाते हैं which declaration was recently signed by ministers of health from African countries with the highest burden of malaria malaria के सबसे दिक बोज़ वाले अफरीकी देशों के स्वास्ते मंत्रियों ने हाल ही में किस गोशना पर हस्ताक्षिर की सही answer option दी है यांडे declaration मिनिस्टर्स of health from African countries ठीक है उस तरह उस उन African countries में जहां पर malaria का सबसे आदा प्रकोप है ठीक है तो यहां के health ministers ने हाली में एक यह उन्हें declaration को sign किया है जिसका objective है malaria deaths जो रही है उनको end करना ठीक है ग्यारा फ्रिकन कंट्रीज के health ministers ने से sign किया है आपको बता दें यह जो sign किया गया यह यह उन्डे conference में sign किया गया है जिसे host किया है world health organization और government of Cameroon में तो Cameroon में यह आयो जित हुआ और यहां पर sign किया गया यह उन्डे conference यह यह उन्डे declaration ग्यारा कंट्रीज कोन कोन से रही पुरुकरिया फासो Cameroon Democratic Republic of Congo घाना माली Mozambique नाइजर नाइसीरिया सुडान युगांडा और तंजानिया तो 70 परसेंट जो global malaria burden है वो इन देशों में ही है कि माफ किजिए को यूर्य मिस्टर अर्जुन मुंदा लेड़ फांडेशन इस्टोन ऑफ सेंटर फॉर प्रिजर्वेशन और प्रोमोशन ऑफ टाइबल कल्चर और हैरिटेज इन विची स्टेट केंद्र मंत्री अर्जुन मुंदानी के स्राज्य में जंजातिय संस्कृति और विरासत के संदक्ष्ण और संवंदर केंद्र किया दार्शिला रखी सही आंतर अप्शन भी है चारकंड देखी यूनिन मिस्टर फोर ट्राइबल अफेर्स अग्रिकल्चर और फार्मर्स वाल फिर अर्जुन मुंदा इन्होंने सेंटर फोर प्रिजर्वेशन और प्र किसम बैसे किसानों और सुख्ष्म उद्यमा को वित्य सायता देने के लिए किसमंच ने सिवालिक स्मौल फायशं वैंक के साहधारी कि है तो ही आमज़र चने है area.agt देखे ग्रेन कोमर्स प्लेटफोर्म आर्या डोट इजी इसने पार्टनर्शिप की है सिवालिक स्मॉल फाइनस बैंक के साथ ताकि फार्मर्स को असिस्ट किया जा सके एक्रो प्रोसेसर्स और एब्ड़ी एड़सी वाइलिक स्मॉल फाइनस बैंक के अंशिल स्वामी हैं है इंघ को कौन सा प्रोस्खार बिना सहीज अंतृप्शन सीए सी एंग रीचारड हैड्लै मेडऱ् मेडल देखे या जाएं हाली में एएज़ेट निज्जिलेंड क्रिकेट आवर्ड्स कोशित हुए हैं और न्यूजिलेंड के और इस तेंडिंग फिमिल केटर रही हैं मेलेक इस तरह कोशन्स पूछ लेता हैं दूसरे देशों में विंदर को डेवी होकी मेडल मेली कायर को और बैल्ट सट्क्लिफ मैडल फॉर आउस्सेंडिंग सर्विस इस तुग्रेट दिया है ट्रोडी अदिन सब्सक्राइब और माफ की जाएगा इंपीछ में दोड़ा दिक कदावी आउट पान पान पीच में हैंड कर गया तक है और जी जीजे गारडणर हों में न्यूजईलैंड अम्पायर अफ दी यर उफ्ट प्राउंड को दिया गया है ANZ Test Player of the Year Kane Williamson, ANZ Men's ODI Player of the Year Darren Mitchell, Women's ODI Player of the Year Millie Care T20 Player of the Year Mitchell Sandner T20 Player of the Year Women Millie Care Which country unveiled the world's first ever 3D printed mosque? किस देश ने दुनिया की पहली 3D मद्रित मस्जिद का नावरन किया? सही आंदर अप्शन दी है साथ यरब Kingdom of Saudi Arab में अब वर्ड की फर्स 3D printed mosque open हो चुकी है तीक है अब 500 square meter में ये फैदी हुई है और आपको जाना चाहिए ये प्रोजेक्ट पुरा किया गया है Force on Real Estate के द्वारा और अलजवारा सब अर्ब में located है और किसके नाम पर है? अब्दुल्ला अजीज अब्दुल्ला शर्बतिल के नाम पर ये मौस्ख रख गई है Which Indian state has the highest number of eat right campus certified jails? किस बारती राज्य में eat right campus प्रमानी जैलोगी संख्या सबसे अधिक है? सही आंतर अप्शन दी है उतरपदेश देखे लगबग सो जेल पुर्य देश में certified की गई है eat right campus के तौर पर किसके द्वारा food safety and standard authority of India के द्वारा ठीक है? मतलब है आपर जो healthy eating habits को promote किया जा रहा है और hygiene का दियान रखा जा रहा है तो जो FSS AI का eat right India movement है इसका मकसद है to promote safe, healthy and sustainable food in different workplaces and institutions including jails highest number जहां पर रहें certified jails उत्तरप्रदेश में उसके बाद पंजाब, बिहार और मध्यप्रदेश मतलब इस तरह की jails जहां पर अच्छे से खाना दिया जा रहा है ठीक है hygiene का धियान रखा जा रहा है प्रोपर और सुद्ध खाना है the program which also covers education institutions, workplaces and hospitals यह भी इसमें cover होते हैं ठीक है तो यह eat right India moment का जो है एक part है दो साल तक के लिए certification जो है valid रहता है और यह जो पूरा campaign है eat right campaign के तीन पिलर पा अधारीत है eat safe, eat healthy and eat sustainable what is the tenure of a presidential term in Russia रूज में राश्टपती का कारेकाल कितना होता है तो यह answer option है 6 years Russian President Vladimir Putin ने जो है पांची बार Russian President presidential elections को चीत लिया है 87.8% of the total votes इन्हें प्राप्त हुए है और इस तरह से अब इनका जो नया 6 साल का term है वो शुरू हो जाता है और अगर यह पूरा यह term अपना पूरा कर लेते हैं तो यह Russia के longest serving leader भी यह बन जाएंगे और किने ओवर्टेक कर लिंगे जोसेफ स्टैलन को आपको जाना चाहिए पोतिन रेशा के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके है 1999 से 2000 तक और फिर 2008 से 2012 तक उसके बाद फिर प्रेजिडेंट भी रह चुके है 2000 से 2008 तक ठीक है और अब 2012 से अब तक ठीक है हैं तो कई वडूबर कॉसेन देखा गया है कि निमल्हकितन से कौंसा लेटर प्राइमिस्टर और प्रेजिडेंट दोनों रह चुका है कंट्री का तो समय प्रेजिडेंट का नाम तो याद रहे प्राहिं मिस्टर भी रह चुके हैं बागी दर्स्या से संबंदी देख न्यूज और जान लिजे अलेक्सी नेवलनी ये रुषियन प्रेजिडेंट व्लादीमीर पुदिन के मोस्ट प्रमिनेंट डोमेस्टिक हो रहे हैं यानि की क्रिटिक रहे हैं इनका हाली में दिजन हो गया है आर्टिक प्रीजन में और जेल में की डेत हो गई बाकी ये तो पुराने कोस्ट्टन है ना आज थोड़ा दर्वादर हो गया प्रिए साइंट के आंसर देखेंगे व्यू हैस बीन अपटेट इन अप्रमिस्टर प्लस्टीन मौममध मुस्तफा थे यूस हैज हैड 46 प्रेजिडेंट सो फार हाव मैंन जिन उन यंध यिज अन। फंडि इन्य। विजए टीजीट इन्य। पे टीज्ट फिरू अजने टीजिट एत रौट प्रिए आसम, रिचेज जेखटर इट्टि इचम के युणे इन्य।टी इन्य। बास्टिऩिय हैं। बास्वा इन्य। ये इन्य। इंचिट कोड़ी को युटा यह आंसर किया है इसी तरह से आपाट स्विट करते हैं चले आज के साइमेंट कोशन देखेंगे दा हीमगलबीन एवंधी टेस्ट या फिर ही एवंधी टेस्ट इस्ट इस तो डिटेक्ट वथ इस्टाट हो कोशना टेस्ट करते हुए पिर एवेंट लिटेदा तेस्ट ऑूबी छोप्सकाइ प्टेस तोंग्स प्र Germ सब्सक्राइब तो इसका अंसर आपको देना है पाँचों कोसिस कीजिएगा यह एक कोशन का अंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बुक्स में अवश्य ही बताएं साथी करेंट अफेर्स फंडर को आप टेलीग्राम पर भी जोईन कर सकते हैं यहाँ पर रेगुराइब वीडियो अपडेट्स और करेंट कुज्स हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं साथी डिस्केशन ग्रूप में आप किसी भी कोशन का सुलेशन पासकते हैं थैंक्यू कि लिए सास्ट बास साथ हुआ सिर्ड़ एंक बास सी हम इसकार आप सुलेट के लिए में रगव मिला हैं उनकार कोरें बास द्टी बाष् समय जो हैं सो फक्रणियों क मुटें तर प्सके रालते हैं